Hello dear students, welcome in our channel. Dear students, आज मैं आपको project जो आपका साइंस का है, ठीक है, उसको करवाने जा रहा हूँ। अगर आपके यही क्वेश्चन आपके टीचर्स ने बोले हैं, क्योंकि ये डीओई से इशू किए गए हैं, तो project में आपको ये बनाना है, तो इसमें सॉल्यूशन पूरा आपको मैं डिस्कस करूँगा। तो पहला क्वेश्चन है, find out that how sunlight is required for the process of synthesis of food in plants. अच्छे से समझ लेना पहले, ठीक है। ये कह रहा है कि जो सनलाइट होती है ना, वो भोजन बनाने के लिए, ठीक है, पौधे के अंदर किस प्रकार से जो है वो रिक्वायर्ड होती है, ज़रूरी होती है। एक बात और, आप इसको डिज़ाइनर शीट पर बना सकते हैं project को, इसके आपके मार्क्स लगेंगे, नंबर जुड़ेंगे आपके, तो अच्छे से साफ़ सुथरा बनाना, कहीं बच्चे ऊबड़ खाबड़ बना के ख-, अपना काम कर देते हैं, ठीक है, तो आपको पूरा ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन आप यहाँ से नोट करेंगे। अब इसका आंसर देखिए आप, तो यहाँ पर सनलाइट है, सनलाइट के बारे में पूछा था, तो ये पूरा है, ठीक है, मैं इसको पढ़ नहीं रहा हूँ, ठीक है, आप आराम से यहाँ से यहाँ तक पूरा नोट कर लेते हैं। वही बता रहा है कि जो ग्रीन प्लांट होते हैं ना, वो सनलाइट की उपस्थिति में, प्रेजेंस में ही अपना भोजन बनाते हैं। क्लोरोफिल में प्रेजेंट होता है, और सोलर एनर्जी जो होती है वो is converted into chemical energy, ठीक है, और सोलर एनर्जी किसमें बदल जाती है, केमिकल में बदल जाती है, फोटोसिंथेसिस की वजह से बदल जाती है। और ये जो केमिकल एनर्जी होती है ना, ये स्टोर्ड होती है कार्बोहाइड्रेट के रूप में पौधों के अंदर। और जो लीव्स होते हैं ना प्लांट के, जो लीव्स होते हैं प्लांट के, वो ग्रो इन डिफरेंट पैटर्न, अलग अलग पैटर्न में उगते हैं, ताकि वो सनलाइट को मैक्सिमम गेट कर सके। इसलिए प्र-, जहाँ जहाँ ज़मीन होती है जैसे होती है वैसे ही उनकी पत्तियाँ होती हैं, ठीक है। एक्वाटिक प्लांट जो होते हैं, जैसे आप हाइड्रिला का एग्जांपल ले लीजिए, ठीक है, तो ये भी इस तरीके से अपना भोजन बनाते हैं, ये भी सूर्य के प्रकाश का यूज़ करते हैं। यहाँ तक हो गया, ठीक है। आगे देखो आगे क्या करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं पिक्चर जरूर बनाना, ठीक है, अच्छे से, क्योंकि पता है आपका project है तो पिक्चर तो बनानी बनती है। मैं ये नहीं कह रहा यही सेम बनाओ, आप इससे भी अच्छी बनाना, ठीक है। समझ में आ गई? तो ये आपका हो गया पिक्चर का काम। पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया अच्छे से। अब आगे बढ़े, बढ़ जाए आगे, ठीक है। उसके बाद हमारा दूसरा है, ये कह रहा है if you eat any of your favourite dish, अगर आप कोई भी अपनी फेवरेट डिश खाते हैं, जैसे खीर खाते हैं, दाल, राइस, तो कह रहा है उसकी लिस्ट बनाओ। क्या बनाओ? लिस्ट, ठीक है। आप कौन कौन सी खाते हैं, तो देखो लिस्ट तो आपको बहुत सुंदर बनानी पड़ेगी। आइडिया के लिए मैं कुछ दिखा देता हूँ। तो देखिए आप लिखना माय फेवरेट डिश, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन का आंसर में कर रहे हैं, बहुत लंबा है तो आप ध्यान समझना। पहले लिखना माय फेवरेट डिश, तो आपकी जो जो फेवरेट डिश है वो सब लिख देना, ठीक है। अच्छे से लिखना, डेकोरेटिव तरीके से लिख देना। हो सके तो यहाँ पर एक आधे की पिक्चर बना देना, पिक्चर लगा देना, ठीक है। और जरूर नहीं दस ही लिखनी है, आप पाँच भी लिख सकते हैं, चार भी लिख सकते हैं, ठीक है।
ठीक है, अब आगे सुनो, उसके बाद क्या बोला है इसने, उसके बाद बोला है, अ, देन लिस्ट आउट हो गया, लिस्ट आउट हो गया, and draw each and every part of your digestive system. अब बोला है हमारे जो शरीर का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है जिसको पचाता है उसका हमें पूरे पिक्चर बनानी है, ठीक है, थ्रू विच इट पास, जिससे पास होता है सारा खाना, जिससे पास होता है। और कह रहा है also find out the role of each part, और हर पार्ट का हमें रोल भी बताना है, ठीक है, डाइजेस्टिव का, ठीक है, जो इस खाने को जैसे हम खा रहे हैं तो कहाँ से जाएगा, ऊपर से लेकर माउथ से लेकर जाता रहेगा ना, एनस से बाहर निकल जाएगा, जो कचरा वगैरह होता है, फीसेस होते हैं ना, तो हमें पूरा बताना है इसमें। तो लंबा क्वेश्चन है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। एक पार्ट मैंने आपको बताया, देखो पूरी वीडियो ध्यान सुनना, काट करके पूछोगे फिर कमेंट में पूछोगे तो मैं कोई जवाब नहीं दूंगा, इसलिए मैं पूरा एक में अच्छे से बता रहा हूँ। अब आगे क्या करना है, वहाँ तक आपने कर लिया ना, अब आगे सुनिए आगे क्या करेंगे। देखिए आपको पिक्चर बनानी है, है ना। अब एक बात सुनो, जब आप जैसे डिज़ाइनर शीट ले रहे हैं तो आपका एक पेज पे लाइन होती है, एक पेज पे खाली होता है, तो यहाँ पर पिक्चर लगा सकते हैं, है ना, डेकोरेटिव हो जाएगा, ठीक है। अब सुनो, क्योंकि इसने पता क्या बोला है, इसने बोला कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो खाना जाएगा ना, यहाँ से लेकर जो खाना जाएगा यहाँ तक बाहर निकलेगा, तो इन सब के काम आपको लिखने हैं, ठीक है। पिक्चर तो मैंने दिखा दिया आपको, ठीक है। अब देखो आप लिखोगे कैसे, देखिए आप सब बच्चों के लिए स्पेशली मैंने सारा अरेंजमेंट करा है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना सारे, ठीक है, और सब्सक्राइब जरूर करना। डाइजेस्टिव सबसे आप ऊपर हेडिंग लिखोगे डाइजेस्ट, डाइजेशन इन ह्यूमंस, फिर आप ये पूरा यहाँ से यहाँ तक लिख देंगे, ठीक है। फिर एलिमेंट्री कैनाल मतलब कौन कौन से पार्ट हैं जो रोल निभाते हैं, फिर ये लिखेंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है ना पूरा, अच्छे से वीडियो देखना, पूरे अच्छे समझ में आएगा, क्योंकि मैंने लास्ट में भी project बनाए थे, बहुत अच्छे से बच्चों को आया था, नंबर भी बहुत अच्छे के पूरे बेटा पूरे, एक आधा कोई कम आया, आया हो तो। अब उसके सबसे पहले हमने बकल कैविटी के बारे में बताना है, तो मैंने ये लाइन डाल रखी है, यहाँ से यहाँ तक लिखना, यहाँ से यहाँ तक लिखना, ठीक है, बहुत है इतना। सुन रहे हो मेरी बात, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, आ, मैं दिखा पूरा ना, और ज़्यादा लिखना लिख सकते हो, लेकिन जरूरत नहीं है। फिर आप ये दांतों की पिक्चर बनाना, क्योंकि तीथ लिखना, ठीक है, तीथ लिख देना, खाली तीथ, ये लिखने की जरूरत नहीं है, खाने को करते लिखना तो लिख सकते हो, ठीक है। चलो दिखा दो तीथ के बारे में क्या लिखोगे, अगर लिखना चाहते हो तो तीथ का लिख सकते हो, नहीं तो देखो तीथ के बारे में कितना कुछ लिखा है, ठीक है, नहीं तो आप खाली एक लाइन लिख दो, इतना लिख दो तीथ के बारे में, ठीक है। मैं दोबारा कह रहा हूँ कि तीथ के बारे में खाली इतनी लाइन लिखना, ये मत लिखना इतना फालतू, क्योंकि बहुत लंबा project हो जाएगा आपका। मेन में लिखो, पूरा लिखो। उसके बाद आपको क्या कर देना है, ये पिक्चर लगा बना देनी है, लगा भी सकते हो आप, और फिर ये पिक्चर लगा देना, ठीक है। सुन रहे हो मेरी बात, ठीक है। उसके बाद टंग के बारे में लिख देना, ठीक है, सिर्फ यहाँ तक लिखना टंग के बारे में, यहाँ से लेकर यहाँ तक। फिर ये आप टंग की पिक्चर बना देना, फिर सैलिवरी ग्लैंड के बारे में लिख देना, ठीक है। सुन रहे मेरी बात, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख देना। सुन रहे मेरी बात, ये मैंने बना रखा है यहाँ से लेकर यहाँ तक। फिर उसके बाद यहाँ पर आप फायरेंक्स या ऑसोफेगस, जिसे ऑसोफेगस के बारे में लिख देना, यहाँ से यहाँ तक मैंने लाइन डाल रखी है, ठीक है। पढ़ के बताऊँगा तो फिर बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी, ठीक है। आप खुद इसे पढ़ लेना, ये बना देना पिक्चर, ठीक है। इसे कहेंगे ना project, project तो ये होगा बढ़िया वाला। स्टमक यहाँ से यहाँ तक लिख देना, स्टमक लिख देना, ठीक है। और स्टमक के बारे में यहाँ से यहाँ तक बता देना। और ये वाली पिक्चर तो मैंने आपको दिखा रही थी, बनानी है आपको, ठीक है। आप किसी भी पेज पे बना सकते हैं, ठीक है। सुना, लेकिन मैंने कहा ना जैसे आपने डिज़ाइनर शीट ली है तो इस तरफ खाली होता है, इस तरफ लाइन डली होती है, तो इस ब्लैंक पे बनाएंगे ना सारी पिक्चर तो आपका अच्छा लगेगा project. फिर अभी फिर आप लिखना स्मॉल इंटेस्टाइन का काम, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख देना, सुन रहे हैं। और ये कुछ भी नहीं है, ये नहीं है कुछ भी, ठीक है। और उसके बाद आप इजेशन और अनडाइजेस्टेड फूड, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक लिख देना, और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक लिख देना। थोड़ा ऐड करना तो और कुछ ऐड कर सकते हो, लेकिन इतना मेन वो होता है, ठीक है। तो बच्चों ये हो गया तुम्हारा ये वाला सेकंड क्वेश्चन हो गया, क्लियर हो गया आपको, अच्छे से हो गया। चलो देखो मैंने आपको यहाँ तक दो करवा दिए, फर्स्ट सेकंड करवा दिया, ठीक है। अब आपका थर्ड है कि इसने बोला टर्मरिक पेपर आपको, ठीक है, एक इंडिकेटर तैयार करना है, उसके बाद आपको जो जो चेंज हुए, ठीक है, जो जैसे लाइम वाटर आपने डाला, डिटर्जेंट डाला, ऑयल डाला, तो उसमें क्या क्या चेंज हुए वो आपको बताना है। तो ये तीसरा क्वेश्चन है आपका, ठीक है। अब आप इसका आंसर देखिए, क्वेश्चन उतार लिया आपने, अब आंसर देखिए इसका। देखिए अब आपको टर्मरिक के बारे में बताना है, तो देखिए टर्मरिक के बारे में यहाँ से यहाँ तक तो मेन लिखना है, फिर ये बता रखा है हमने क्या क्या चीज़ें ली हैं, तो तीन पॉइंट ये हो गए, फिर हमने यहाँ पे ये लिख दिया, ठीक है। ये लिखना ज़रूरी नहीं है, सुन रहे मेरी बात। और ये आप पिक्चर बना देना, ठीक है। सुन लो, project है, ठीक है, मजाक नहीं है। यहाँ से यहाँ तक पूरा नोट करेंगे आप, ठीक है। पहले ये नोट करेंगे, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये पूरा। अभी ख़त्म नहीं हुआ क्योंकि हमें आगे बोला गया कि आपको एग्जाम्पल भी लेने हैं, ठीक है। तो उसके बाद आप ये करेंगे, ये बनाएंगे पूरी टेबल, सुन रहे मेरी बात। ये आप ऊपर का लिखना चाहें, थिंग नीडेड, मेथड लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, ये दो चीज़ें, ठीक है। सुन रहे हैं मेरी बात। अगर ये ऊपर की दो चीज़ें लिखनी है लिख सकते हैं, नहीं तो आपको ये तो लिखना ही लिखना है और लास्ट में कंक्लूजन भी दे देना है। तो इस तरीके से project खत्म हो जाएगा। लास्ट में आप ये डबल लाइन करके थैंक यू लिख देंगे, ठीक है। इस तरीके से पूरा आपका project हो गया, ठीक है। मेहनत लगती है, लगानी पड़ती है, ठीक है। बेस्ट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। आप जैसा और अगर बच्चे बहुत से कहेंगे तो और भी मैं आपके लिए project लेकर आऊँगा। ये आपके ऊपर है ना, आप कितना मुझे कर-, मोटिवेट करते हैं। Thank you for watching and listening carefully. Take care yourself dear students.